Hello friends, dear study channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और आज आपके लिए लेकर आए हैं जो कि C C double all India act apprentice की तरफ से जो कि वन बाई थर्ड का नोटिस जो आया है, इसमें जो है कई लोगों को समझ में भी ये भी नहीं आ रहा है कि वन बाई थर्ड कैसे मिलेगा, ठीक है, और इसका लाभ कैसे मिला जाएगा। लेकिन इसमें जो है A I double T T one hundred ten one hundred eleven का भी जो रिजल्ट के लिए मॉडिफिकेशन भी आया है और उसमें जो आप लोग को ये काम करना पड़ेगा, ठीक है, जो कि परसेंटेज के आधार पर जिनका जो सिलेक्शन दिया जा रहा है उसमें जो है आप लोग को एक आपको मार्कशीट के आधार पर जो है उसमें जो है जैसे ही आप लोग लॉगिन कीजिएगा तो उसमें आप लोगों को कुछ नोटिस आ रहा है अभी के फ़िलहाल में डेट में। तो चलिए हम आप लोग को दिखाते हैं उस नोटिस को क्या आ रहा है उसमें। और जितने भी कैंडिडेट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए हम लोग वीडियो का स्टार्ट करते हैं देर न करते हुए। तो इसमें जो है जैसे ही आप लोग जो है India apprenticeship dot government dot in पर आप लोग क्लिक कीजिएगा तो उसमें जो है profile, context, T T assessment बहुत तरह के ऑप्शन आ रहे होंगे, A I T T examination. इसमें जो है सबसे पहले आप लोग को जो डी टी असेसमेंट पे आप लोग को क्लिक करना है, जो कि आप लोग को जैसा कि दिख रहा होगा डी टी असेसमेंट पे आप लोग जैसा ही क्लिक कीजिएगा तो उसमें जो है आप लोग को जो है मार्कशीट दिखाया जाएगा, ठीक है। मार्कशीट जो भी दिखाया जाएगा जैसे ट्रेड थ्योरी है, सेक्शनल है, ट्रेड प्रैक्टिस करना है, उसके बाद सेक्शनल मार्क्स है, टोटल मार्क्स दिखाया जाएगा और भी मार्कशीट का मैक्सिमम भी मार्क्स दिखाया जाएगा। जिसमें जो है नीचे की ओर आप लोग आएंगे तो ये अभी फ़िलहाल में दिखाया जा रहा है, जो कि नए कैंडिडेट जो भी एक सौ दस, एक सौ ग्यारह वाले बैच होंगे उनके जो है मार्कशीट के नीचे दिखाया जा रहा होगा, क्योंकि आप लोग को परसेंटेज में जो वन बाई थर्ड कर दिया गया है रेलवे की तरफ से, उसी के आधार पर जो डी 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 जी टी ने जो भी एक फैसला लिया है कि please select your one option, किसी एक वन ऑप्शन को क्लिक करना, जैसे विथ ट्रेड थ्योरी के साथ साथ आप लोग को परसेंटेज में चाहिए या विदाउट ट्रेड थ्योरी के साथ साथ आप लोग को परसेंटेज में चाहिए, उसी के अनुसार पे आप लोग को वेटेज दिया जाएगा। एक बार आप लोग ऑप्शन को आप लोग दोनों में से कोई क्लिक कीजिएगा तो इसमें जो है आपको फिर बदलना नहीं होगा। तो the same choice of the shall be use for final percentage calculation in certificate, जो भी फाइनल परसेंटेज आप लोग को निकाला जाएगा वो भी दोनों के आधार पे ही, दोनों के आधार पे ही निकाला जाएगा, ठीक है। तो विथ अगला, अगला अगर आप लोग चाहते हैं कि विथ ट्रेड थ्योरी के साथ साथ चाहिए या फिर विदाउट ट्रेड थ्योरी के साथ साथ आप लोग को परसेंटेज चाहिए तो आप लोग को डिसाइड करना होगा। जैसे ही आप लोग किसी एक पर क्लिक कीजिएगा तो उसके साथ साथ आप लोग का जो एक नोटिफिकेशन आएगा जो कि इस तरह का आएगा, you want able to change your choice one saved है, क्या आप लोग इसमें सहमत हैं? तो ओके पे आप लोग को बटन पे क्लिक करना होगा, आप लोगों को सबमिट करना होगा। जैसे आप लोग सबमिट कीजिएगा तो आप लोग को डाउनलोड सर्टिफिकेट आप लोग को डाउनलोड हो जाएगा और परसेंटेज के आधार पे आप लोग को मार्कशीट अपलोड किया जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जितने भी कैंडिडेट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि अप्रेंटिस से रिलेटेड हर इस पर वीडियो अपने हमेशा आप लोग को मिलती रहेगी। और साथ ही साथ जो है मॉडिफिकेशन लिंक के लिए जो है अभी कई कैंडिडेट जो एक सौ दस, एक सौ ग्यारह वाले बैच, जो एक सौ आठ वाले बैच भी कई कैंडिडेट जो है बीस परसेंट जो है आप लोगों को जो मिल, मिलता है सी सी डब्ल्यू ए कैंडिडेट्स को, वो जो है मार्क्स अपलोड नहीं कर पाए। इसके लिए जो मॉडिफिकेशन लिंक जारी करने का आदेश सरकार के द्वारा जो है ऐसा चलाया जा रहा है ट्विटर पे। तो आप लोग भी समर्थन कीजिए जो भी कैंडिडेट नए हैं और जो भी कैंडिडेट इसके लिए जो है आप लोग को कोई भी इसमें जो है सरकार को भी को, कोई ऐसा नुकसान नहीं है, क्योंकि मॉडिफिकेशन लिंक अगर जारी हो जाता तो इसमें अप्रेंटिस साथियों का ही भला है।
और इससे जो है बीस परसेंट का कोटा उन लोग को इसी साल मिल जा सकता है। लेकिन क्योंकि अगली बार वैकेंसी आएगी नहीं आएगी इसका कोई गारंटी नहीं, लेकिन मॉडिफिकेशन नहीं कि अगर इस वक्त नहीं जारी हो जाता तो इससे सबसे अच्छी सुनहरा ऑप्शन मिलेगा उन लोगों के लिए। और जितने भी कैंडिडेट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, ठीक है। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए thank you and धन्यवाद।